रूस और यूक्रेन की जंग के बीच बेलारूस की वार ड्रिल, बेलारूस की एर फोर्स और एर डिफेंस फोर्स की ड्रिल हो रही है क्रूज मिसाइल अटाइक और ड्रोन अटाइक रोकने के लिए ये ड्रिल अंजाम दी जा रही है वार एक्सरसाइज में S300 और TORS सिस्टम भी शामिल है 22 अपरेल तक चलेगी बेलारूस की ये वाड्रिल एक तरफ यूक्रेन में रूस की सेना मिलिटरी ओपरेशन्स को अन्जाम दे रही है वाडरिल में बेलारूस, Air Force और Air Defense Force ने हिस्सा लिया वाडरिल के जर्य बेलारूस की Air Force ताकत की नुमाईश कर रही है Air Drill में बेलारूस के लड़ाकू विमानों के साथ होलिकोप्टर्स ने हिस्सा लिया अलकि इस वाड्रिल को देखते हुए कई बड़े सवाल कि बेलारूस में ड्रिल के माइने क्या है? क्या बेलारूस बॉर्डर से कुछ बड़ा होने वाला है? क्या बेलारूस बॉर्डर रूस और युक्रेन की फ्रंट लाइन बनेगा? वाड्रिल के जरिये कीव को क्या ये ड दराने की कोशिश है। रूस यूक्रेन पर विद्वनसक प्रहार कर रहा है। बेलारूस का यूक्रेन और पोलिन में तनातनी भी जारी है। ऐसे में बेलारूस की वार ड्रिल से पडोसी मुल्क डरे हुए है। समभना ये कि यूक्रेन वार में बेलारूस रूस का साथ देने विटेन गाइडिड मिसाइल और ग्रेनिड अटाक में सक्षम है जैकाल बिटेन की रॉयल एयर फोर्स जूस यूगरेन जंग में ड्रोन की काम्याबी को देखते हुए बेहतरवांस ड्रोन बना रही है रॉयल एयर फोर्स के चीफ ने हलके ड्रोन की मांकी थी इसे पूरा करने के लिए जैकाल नाम की मिनी हेलिकॉप्टर का ट्राइल किया जा रहा है। इसकी रेंज 130 किलोमेटर है, स्पीड 160 किलोमेटर प्रती घंटा, लंबाई 8 फिट और यार्क में फ्लाइबाई टेकनॉलिजी इसे बना रही है। बिना दुश्मन की नजर में आए, इससे निशाना लगा जा सकता है, खास बात ये कि चलते फिरते टार्गेट का पीछा कर उसे भी ये निशाना बना सकता है। रॉयल एर फोर्स का कहना है कि आने वाला समय ड्रोन का है और जैकाल दुनिया में बन रहे तमाम ड्रोन से अलग और बेहत खातक है।